यह मुल्तान शहर पाकिस्तान के पंजाब प्रांत में स्थित मुल्तान शहर पाकिस्तान का पांचवा सबसे ज्यादा आबादी वाला शहर है और दोजार चोबिस में यह पाकिस्तान के पांच सबसे बड़े शहरी कैंद्रो में से भी एक है 560 वर्ग किलोमेटर में फैला मुल्तान मध्य पाकिस्तान की पाँच नदियो द्वारा निर्मित मोड परस्तित है मुल्तान अपनी धार्मिक और आध्यात्मिक विरासत के लिए संतों का शहर के रूप में जाना जाता है पॉप्यूलेशन की बात करें तो आज के समय मुल्तान की जन्संख्या 22 लाग के करीबन मानी जाती है जिन में से 98 प्रतिशत आबादी मुस्लिम समुदाय की है साथी इसाई, सीक और हिंदु धर्म के लोग भी यहाँ पर निवास करते है मुल्तान की इत्यास की बात करें तो मुल्तान की शहरी शेली दक्षिन एशिया के अन्य प्राचिन शहरों जैसे की पेशावर लाहर और दिल्ली के समान है जो सभी एक प्रमुख नदी के पास स्तापित किये गए मुल्तान के आसपास का क्षेत्र सिंतु गाटी के कई पूरा तत्विय स्तलों का गर है और कुछ धार्मिक गरंतों के अनुसार मुल्तान की स्तापना रूशी कश्यप ने की थी और मध्य युग में मुल्तान एक महत्वपुन व्यापारिक केंद्र के साथ ग्णान और शिक्षा का भी एक बड़ा केंद्र था ग्यारवी और बारवी सतापदी में कई सुफी फकीरों को इस शहर ने आकरशित किया मुल्तान देश के सभी इसो से रेल मार्क से चुड़ा हुआ है और कराची पिशावर लाहोर के केंद्र की बीच में मुख्य ट्रैक पर स्तिते है मुल्तान में मेट्रो बस द्वारा सेवा प्रदान की जाती है जो 2017 में शुरू की गई मुल्तान इंटरनेशनल एरपोर्ट शहर के केंद्र से 10 किलोमेटर पस्चिम में मुल्तान छावनी में स्तित है जो पाकिस्तान के साथ कुछ अन्य सहरों से भी जुड़ा हुआ है मुल्तान क्रिकेट स्टेडियम ने कई आंतरराष्टिय मैचों की मेजबानी की है साथ ही मुल्तान पाकिस्तान सुपरलिक की फ्रैंचाइजी मुल्तान सुल्तान स्कापी गर है बहाउदीन जकारिया विश्व विद्याले इस क्षेत्र के लिए उच्ची शिक्षा का एक मुख्य स्त्रोध है जो पंचाप का दुसरा सबसे बड़ा विश्व विद्याले है खानपान की बात करे तो सोहने अलवासे लेकर समोसे तक कई सारे स्ट्रीड फूड यहाँ पर फैमस है मुल्तान के एकोनोमिकी बात करे तो यहाँ के मुख्य उद्योगों में काज के कारखा ने सुती उनी रेशम के कपडा मिले, आटा चीनी और तेल मिले और एक बड़ा थर्मल पावर स्टेशन मौजुद है यह शहर अपने अस्त सिल्प के लिए भी जना जाता है मुल्तान शहर कई एतियासिक स्तलो और परेटन आकरशनों का भी गर है जिसमें प्रसिद्ध मुल्तान किला भी शामिल है जो की बारहवी सताब्दिका है शहर में कई सारे सुफी मंदिर भी मौजुद है जिन में से ही एक है साहरूवन ए आलम जो की एक सुंदर और जटिल रुप से डिजाइन किया गया सुफी मंदिर है इसके लाभी फोट कोहना कासिन गार्डन मुल्तान इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम चमन जारे असकारी पार्क टॉम बॉप साह यूसुफ गार देजी जैसे कई सारी जगहे यहाँ पर गुमने लायक है तो दोस्तों ये था पाकिस्तान का एक खुबसूरत शहर मुल्तान सिटी उमिद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा वीडियो को लायक करके चैनल को जरू से सबस्क्राब कर लीजिए तो मिलते एक और नए वीडियो में